बिल्कुल जतिन आप वहाँ पर बात कर रहे हैं और लोगों की क्या प्रतिक्रिया है ये भी हमको बता रहे हैं आप बस वापस लोटेंगे अन्नी से की हमारे साथ जोड़े हो इनकी पास भी वापस लोटेंगे लेकिन अपने दश्यकों को बता दे कि दुकानों पर नाम देव अगरवाल ने कहा है कि विशे ठेले का नहीं कावडियों का है और क्या कहा है आई आपको सुन्वागे हैं जिजा प्रशार्शन के हमने किया था कि ऐसे सब लोग जो हिंदू देवी देवताओं के नाम पर अपने धावे और चलाते हैं और अधिकान सुक्ते मुस्लि यहां बैठा चाहिए बैठाओं के नाम पर दुकान खोल करके नोनवेज नहीं बैचिए यह हमने अगर किया था उसी के समदे पशासब भी कारवाई किये इसमें जिस पर कार से नंगे पोलिटिकर लोग चैशी एखलेज जादा हों चैए ओवेसी हों जो इसको एक सामाजि परी सयोगी अंजली भी हमारे साथ बने हुई हैं अंजली आप शामली में इस वक्त मौजूद हैं देखिए सवाल यहां पर आस्था का है अगर कावड़ी जा रहे हैं धाई सो किलोमेटर का सफर तया कर रहे हैं तो उन्हें शुदता का खयाल रखना पड़ता है और इस द बिल्कुल लेकिन इस आदेश में प्रेंका ये भी देखने वाली बात है कि किसी धर्म जाती का यहां पर नाम नहीं लिया गया है बस सभी दुकान दारों से कहा गया है कि जो मार्क कावड यात्रों के रास्ते में पढ़ता है जो भी दुकाने पढ़ती है वहां पर उनको विश्राम करने की वैबस्था की जाती है अब इस जगा पर कई दुकाने है खाने की यहाँ पर आईई हम लोगों से बात करते हैं क्योंकि यह आदेश शामली के लिए आनि कि सारनपूर रेंज के लिए भी हाल फिल हाल में आया है तो यहाँ पर क्या इनको नोटिस मिला है कि आपको अपनी दुकान पर अपना नाम भी लिखेंगे तो देखें किस तरीकिसे अलग अलग जगा से हमारे सहोगी वहां की तस्वीर बता रहे है क्योंकि बड़ा देश जारी क्या क्या है ताकि साब्रदाइक सोहार्दिता बनी रहे बहुत देखें लगतार आपको फिलाल इस पुरे मामले को लेकर जानकारी दे रहे हैं और ओदरपदेश के मुख्यमंत्री योग या दितना अतकावड यातरा को लेकर अक्शन मूट में असरा है और आदेश उनकी तरफ से जारी किया गया उनके इस आदेश को लेकर स्वामी चक्रपाणी महराज क्या कुछ कह रहे हैं आपको सनवात है यात्रियों को या यात्रियों को यह पता होना चाहिए कि जिससे समान ले रहे हों कौन है इसकी तो अजादी होनी चाहिए अब आसुदीन वैसी की बात है उनके पेट में दर्द हो रहा है चाहिए इस तरह के मौलाना का तो हमें लगता है कि काफी इनके ठोले ठेले कुमची या इनके फल के दुकान इनके भी लगे होंगे जो नाम बदल के बेशनो ठाबे टाइब के करके चलवाते होंगे इसलिए इसलिए एक्सपोज हो रहा है इसलिए पेट में दर्ध है और इसे बीच आपको दूसरे पक्ष का भी प्रतिकरिया सुनवा देते हैं आल इंडिया मुस्लिम के जो राष्ट्री अध्यक्ष है मौलाना रिजवी ने क्या कुछ इस पूरे मामले पर कहा है जो एडवाईजरी जारी हुए इस पर किस तरीके से अपनी प्रतिकरिया व्यक्त कर रहे हैं वो आप सुन लेजे तो इसका मतलब लाइन आडर से मतालिख है और इसका मतलब कोई और राजनीती नहीं है जो लोग भी राजनीती कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं ये धार्मे की आतरा है इस धार्मे की आतरा जो आसा से मतालिख है इसका खेलवार स्यासत में नहीं करना चाहिए और ये पुलिस अकले श्यादों ने इसको एक स्यासी रंग दे दिया है और उसको हिंडू μέLES दो धाराओं में उसको तक्सीम कर दिया है यह नहायत गलत नजरिया पेश किया जा रहा है मुसल्मानों को हिंदूों से हिंदूों को मुसल्मानों को लड़ाने की साज़श रची जा रही है अखलेश यादों को मैं आगाह करना चाहता हूं कि वो राजनिती करें सियासत करें खुब सियासत करें एलेक्शन अभी तीन साल बाद आएंगे फिर वो खूब राज़िती करें मगर धार्विक मामलात को लेकर के वो हिंदू-मुसल्मानों के दोनों के दर्म्यान टकराओ पैदा न करें और बीजेपी नेता मुक्तार अबास नकवी ने कहा कि मैं कोई गुस्ता नहीं था मैं अन्टचेबिलिटी के खलाफ हूँ और उन्होंने क्या कुछ कहा है हमरे सहियोगी लोमस ने बादचीत किया है आईए सुनते हैं करने के लिए पूर्व केंद्रे मंतरी मुक्तार अबास नकवी जी है नकवी जी मुझबपन मिनकर में आपने देखा किस तरीके से दुकान वालों ने अपनी पहचान और अपना नाम उजागर करके लिखा है निम प्लेट के जरिए और साथी लगाता रही जो विपक्ष है में इस पश रूप से लोगों की सुरच्छा, लोगों के आस्था के सम्मान के साथ जोड़ा है और मैं मानता हूँ कि इस पर किसी तरह के कर्मनल कन्फियूजन क्रिएट करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए और इस पर किसी भी तरह का कर्मनल कन्फियूजन क्रिएट करना न तो इसमें किसी को क्या आपती हो सकती है मैं जो है अस्परशिता के खिलाफ हूँ लेकिन जो है वो शर्दा का सम्मान और आस्था का सम्मान और उसकी सुरच्छा होना ही चाहिए क्या वो गुस्सा था सर? किसका? आपका आपने जो ट्वीट किया था मैं तो कह रहा हूँ कि मैं जो है वो इस प्रशिता जिसे अंटचेबिल्टी कहते हैं उसके हम खिलाफ है लेकिन आस्था का सम्मान आपने पढ़ा नी सम्मान होना ही चाहिए इसके पक्षमें लेकिन असुदिन हो विसी तो सवाल उठा रहेगे हिटलर साई कुछ लोग जो है सेकुलर शेरवानी में कमनल कारिस्तानी के कारीगर है तो हम क्या करें कावड यात्रियों के लिए सीम योगी का बड़ा फैसला कावड रूट की हर को कार्ट पर लगा रहा होगा नेम प्लेट लिखना होगा मालिक का नाम और पहचान हलाल सर्टिफिकेशन वाले प्रोड़क्त बेखने वालों पर भी होगी कारवाई उतरतर प्रदेश की गौंडा में चंडिगर डिबुगर एक्स्प्रेस के डिबबे पत्रे से उत्रे हासे में तीन से ज्यादा लोगों की मौत कई लोग है लोग है ट्रेन हाथ से के बाद राहा तो बचाव मेजूटी अंडियरफ और स्टियरफ की टीम जोन तस्वीर आई सामने चंडिगर से डिबुगर जाने के दौरान हाथ से का शिकार होई थी प्रेन उत्रखन के रुड़की में रफ्तार का क्यार देखने को विला दो गाड़ियों में जोरदार टककर ट्रकी चिपेट में आने से एक काबड़ी की मौत और घटना कैमरे में क्या धू गए